हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल सक्सेस लाइफ में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस दिन क्या दान करना चाहिए और दान करने से क्या-क्या लाभ होता है, क्या-क्या दान करने से क्या शुभ होता है। शक्कर से लेकर नमक तेल तक जाने किस दिन क्या दान करना फायदेमंद होता है। शास्त्रों और पुराणों में भी लिखा है और यह बात हम अपने घरों में बुजुर्गों के मुंह से भी सुनते आए हैं कि हमें अपने कमाई का कुछ हिस्सा दान पुण्य में भी खर्च करना चाहिए। ऐसा करके ना सिर्फ अपने इस जन्म के अच्छे कर्मों का पुण्य प्राप्त करते हैं, बल्कि परलोक में भी अपने लिए बेहतर स्थान प्राप्त करते हैं। आपको क्या वस्तुएं दान करनी है इस बारे में कई बार हमें पता नहीं होता। आज हम आपको बताने जा रहे हैं सप्ताह के सात दिन में आपको हर अलग-अलग दिन क्या-क्या दान करनी चाहिए। सबसे पहले है कि सोमवार के दिन क्या दान करना है। सोमवार का दिन भगवान शिव और चंद्रमा के संबंधित माना जाता है। इस दिन सफ़ेद वस्तुओं को दान करने का सबसे अधिक महत्व होता है। इस दिन आप चाहें तो चावल, सफ़ेद वस्त्र, सफ़ेद पुष्प व मिश्री नारियल का दान कर सकते हैं। ऐसा करने से शिव जी की विशेष कृपा के साथ आपको चंद्रमा भी मजबूत होता है। मंगलवार का दिन, मंगलवार को दान करना बेहद ही फलदायक होता है। मंगलवार को लाल फूल, लाल चंदन, लाल वस्त्र, बादाम और तांबे के बर्तनों का दान करना सबसे शुभ माना जाता है। मंगलवार को दान करने से जहां आपका मंगल मजबूत होता है, वहीं संकट मोचन बजरंगबली की कृपा और परिवार में सुख शांति बनी रहती है। बुधवार का दिन, बुधवार को दान करना हम सबके करियर के लिए बेहद फायदेमंद होता है। बुधवार को हरी वस्तुओं का दान करना सबसे शुभ माना जाता है। आप ज़रूरतमंदों को इस दिन हरी मूंग, हरे रंग के वस्त्र या फिर सुहागिन महिलाओं को हरी चूड़ियाँ दान कर सकते हैं। दोस्तों, बृहस्पतिवार को किया गया दान हमारे सम्मान की रक्षा करता है और दान करना हमें समाज में सम्मान के साथ ही धन, वैभव और यश की प्राप्ति करवाता है। बृहस्पतिवार पर बृहस्पति ग्रह का प्रभाव होता है, तो इस दिन पीली वस्तुओं का दान सबसे शुभ माना जाता है। इस दिन आपको पीले वस्त्र, पीले अनाज, गुड़ और स्वर्ण का दान करना चाहिए। शुक्रवार, शुक्रवार का दिन जो होता है, शुक्रवार का दान आपको शुक्र ग्रह की शुभता प्रदान करता है। शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को भी समर्पित होता है। इस दिन आप केसर और चावल की खीर बनाकर जरूरतमंदों को दान कर सकते हैं। इसके अलावा इस दिन आप सफ़ेद वस्तुओं का दान करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन दान करने से आपके घर में सुख समृद्धि आती है। इसके साथ ही शुक्रवार को नमक का दान भी विशेष पुण्यदायी होता है।
शनिवार का दान। शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित होता है। इस दिन शनिदेव के रोज दान करने से आपके ऊपर से शनिदेव के अशुभ प्रभाव समाप्त होते हैं। शनिवार को उड़द की दाल, सरसों का तेल, काले वस्त्रों वस्त्रों का दान करना सबसे शुभ माना जाता है। शनिवार का दिन दान पुण्य करने के लिहाज से सबसे शुभ फलदायी माना जाता है। रविवार का दिन। रविवार का दान सूर्यदेव को समर्पित होता है। सूर्यदेव हम सबकी कुंडली में मान सम्मान के कारक माने जाते हैं। रविवार को हमें ऐसी वस्तुओं का दान करना चाहिए जो लाल या फिर केसरिया रंग के हो। रविवार को लाल फूल, नारंगी वस्त्र और लाल रंग के फलों का दान करने से आपके सम्मान की रक्षा होती है। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहा होगा और आप जान गए होंगे कि किस दिन आपको दान करना है। तो अगर आप लोगों को पसंद आया हो हमारा ये वीडियो तो ज़रूर लाइक कर दें, कमेंट करके हमें बताएं और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। और अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।